Hey what's up guys, Anuj welcome to dsaone course. और आज की हम बात करने वाले हैं trie data structure के बारे में। आज हम देखेंगे trie के अंदर insert कैसे काम करता है, सर्च ऑपरेशन कैसे काम करता है। इसके बाद आने वाली वीडियो में इसके अंदर trie का क्वेश्चन भी कर रहे होंगे हम एक, ठीक है। सबसे पहले बात कर लेते हैं trie होता क्या है। तो बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं किया जाता है ये, लेकिन हाँ जहाँ यूज़ किया जाता है ना वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ह्यूज ऑप्टिमाइजेशन लेके आता है ये। Trie को आप trie data structure की तरह समझ सकते हो कि trie के अंदर क्या होता है, जैसे binary tree के अंदर क्या होता है, हर एक नोड के पास दो चिल्ड्रन होते हैं, लेकिन trie उसी का एक दूसरा वर्जन है। इसके अंदर क्या होता है, हर एक नोड के पास एन चिल्ड्रन हो सकते हैं, राइट। तो हर एक नोड के पास कितने भी चिल्ड्रन हो सकते हैं, ठीक है, एन चिल्ड्रन। जैसे इसके पास भी सपोज करो एन चिल्ड्रन है। तो इस तरीके से हमारा trie बना होता है। इसका फायदा क्या है? इसका फायदा यह है कि अगर binary tree के अंदर आपको कोई एलिमेंट सर्च करना है तो आपका क्या algorithm हो, अगर एवीएल की बात करें या फिर रेड ब्लैक tree की बात करें तो उसके अंदर हमारी लॉग एन कॉम्प्लेक्सिटी आती है, राइट, जिसके अंदर हमारे सेल्फ बैलेंसिंग binary structure होते हैं, उसके अंदर लॉग एन टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आती है। लेकिन वहीं पर अगर आप उसके अंदर लॉग जो होता है बेस टू होता है, राइट, वहीं से अगर आप सपोज करो इसके अंदर मैं तीन एलिमेंट कर दूं, अगर मैं टर्नरी बाइनरी सर्च trie बना दूं जिसके अंदर तीन तीन एलिमेंट रखे जा रहे हैं, तो आपकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी रिड्यूस होकर लॉग बेस थ्री एन हो जाएगी। माना कुछ ज़्यादा खतरनाक ड्रास्टिक चेंज नहीं आया इसके अंदर, लेकिन हाँ फिर भी एक ऑप्टिमाइजेशन है। क्यों ऑप्टिमाइजेशन है? क्योंकि जो एलिमेंट पहले नीचे रखा जा रहा था वही एलिमेंट अब ऊपर जा सकता है, राइट। पहले अगर आपको तीन एलिमेंट सर्च कर रखने होते इसके अंदर, तो पहले आप तीन एलिमेंट किस तरीके से रखते थे, इस तरीके से चौथा एलिमेंट नीचे आता, राइट। लेकिन अब आप चौथे एलिमेंट को यहाँ लगा सकते हो। तो इस तरीके से क्या हुआ, चौथा एलिमेंट सर्च करने के लिए आपको ज़्यादा नीचे नहीं आना पड़ा, यहाँ पर आपके नंबर ऑफ स्टेप्स कम हो गए, इसीलिए यहाँ पर ऑप्टिमाइजेशन होगी। तो ऐसा ना करके अगर आप यहाँ पर के चिल्ड्रन बना दोगे तो आपकी और ज़्यादा ऑप्टिमाइजेशन हो सकती है, राइट। उसी का फायदा उठाता है trie data structure. तो आप जरा देखते हैं इसके अंदर insert कैसे काम करता है और सर्च कैसे काम करता है। Trie को एक प्रीफिक्स trie भी कहा जाता है। प्रीफिक्स trie क्यों? क्योंकि दो एलिमेंट जिनके प्रीफिक्स सेम है, जैसे सपोज करो एप्पल है और दूसरा है ऐप, इसके अंदर प्रीफिक्स सेम है, राइट। तो जिनके प्रीफिक्स सेम है उनको जब रखा जाता है तो उनकी जो नोड्स होती हैं उनके एंसेस्टर्स भी सेम होते हैं। मैं क्या कहना चाहता हूँ, इसके अंदर आप एप्पल ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा एप्पल यहाँ रख दोगे, नहीं, आप इसके अंदर लेटर बाय लेटर रखते हो, ठीक है। आपने ए यहाँ रखा, then P यहाँ रखा, then P यहाँ रखा, then L यहाँ रखा एंड then ई यहाँ रखा। तो इस तरीके से यहाँ पे कुछ रखे आते हैं एलिमेंट, ठीक है, एक एक लेटर वाइज। और उसके बाद आप देखोगे दूसरा वाला अगर आपको एप्पल का मतलब दूसरा वाला वर्ड रखना है which is apply, suppose करो अप्लाई है, तो उसके अंदर आप क्या करोगे, ए पी पी एल और उसके बाद यहाँ वाई। तो आप देख रहे हो इन्होंने सेम एंसेस्टर्स को शेयर किया है जिनके अंदर सेम प्रीफिक्स है, इसलिए इसके इसे कहते हैं प्रीफिक्स trie भी। लेकिन आप जरा देखते हैं इसके अंदर insert ऑपरेशन किस तरीके से काम करता है अच्छे से। तो trie के अंदर नोड का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होता है, हर एक नोड के पास एक एरे ऑफ चिल्ड्रन होता है, राइट। पहले binary tree के अंदर क्या था, एक लेफ्ट का रेफरेंस था, एक राइट का रेफरेंस था, क्योंकि दो ही रखने थे उसके पास। यहाँ पर हम एक पूरा का पूरा एरे ऑफ चिल्ड्रन रख सकते हैं, राइट। तो इसलिए हमारे पास पूरा एरे ऑफ चिल्ड्रन का रेफरेंस है। एंड then एक बूलियन भी हम रखते हैं, is end of word, इसको रखना जरूरी है।
क्योंकि अब हम यहाँ पर सेम लेटर को भी शेयर करवा रहे हैं, ठीक है, सेम प्रीफिक्स शेयर करा रहे हैं। तो अगर हमें बताना है कि कोई वर्ड यहाँ पर खत्म हो गया तो उसके लिए ये वाला बूलियन हमें काम देने वाला है। इसको हम देखेंगे कैसे यूज होता है जब हम बात करेंगे कि एलिमेंट सर्च कैसे करते हैं। पहले जरा insert ऑपरेशन देखते हैं। जब आपको insert करना है, सपोज करो हमें ये सारे सारे वर्ड insert कर रहे हैं, आप पहले वाले वर्ड पर जाओगे विच इज ऐप, ऐप को insert करना, तो शुरुआत में आपके पास एक रूट नोड होती है जो कि खाली ही होती है, ठीक है, और उसके अंदर नीचे वाला पार्ट को मैं कहता हूँ एंड ऑफ वर्ड, ठीक है, तो इसके अंदर आपका फॉल्स भरा होगा, और ऊपर ये जो एरे वाला पार्ट है ना, राइट, ये जो चिल्ड्रन वाला एरे वाला पार्ट है, इसको मैं फिलहाल के लिए खाली रख देता हूँ। इसकी इंप्लीमेंटेशन दो तरीके से होती है। आप कई जगहों पे देखोगे यहाँ पर हैश मैप रखा होता है, hash map from character to trie node, उस तरीके से भी आप कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर इस तरीके से प्रेफर करता हूँ क्योंकि इसके अंदर स्पेस तो माना ज़्यादा लगता है, लेकिन आपकी ऑप्टिमाइजेशन होती है, ठीक है। हैश मैप के अंदर आपको मल्टीपल ऑपरेशन करने पड़ते हैं, वो हैवी ऑपरेशन हो जाते हैं। ट्राई एरे के अंदर वो सारे सारे नहीं करने पड़ते, वो हम बाद में भी देखेंगे अभी, ठीक है। तो एक एक करके हम insert करते हैं। सपोज करो हमें ऐप का ए insert करना है, तो हम चेक करेंगे क्या यहाँ पर जो एरे था, ठीक है, यहाँ पर एक एरे होगा और उस एरे का साइज मैंने 26 रख दिया है। 26 क्यों रखा है भैया? क्योंकि मैं मान के चल रहा हूँ कि मेरे जितने भी वर्ड्स मुझे फिल करने हैं उनमें अल्फाबेटिकल 26 कैरेक्टर ही हैं। अगर 26 से ज़्यादा आपके क्वेश्चन बोला हुआ है तो आप इसको 26 से 256 कर सकते हो, सारे के सारे कैरेक्टर जितने भी एस्काई के अंदर पॉसिबल है सारे के सारे आ सकते हैं। तो यहाँ पर जो हमारे पास एक एरे होगा उसके अंदर हम देखेंगे क्या ए वाली पोजीशन जो वो खाली है इस टाइम पे। हाँ, ए वाली पोजीशन खाली है क्योंकि शुरुआत में कुछ भी नहीं भरा हुआ था। तो हम क्या करेंगे, ए वाली पोजीशन के लिए पहले तो एक रेफरेंस वाला बना देते हैं, एक नई ट्राई नोड बनाई, तो मैंने एक नई, नई ट्राई नोड बनाई और ए वाली पोजीशन जो माना यहाँ पर होगी वो अब इसको रेफरेंस कर रही होगी, ठीक है। तो ए का रेफरेंस यहाँ पर आ गया एक नई ट्राई नोड पर, इसके अंदर ये वाला पॉइंटर फॉल्स होगा, ठीक है, एंड ऑफ वर्ड फॉल्स है इसके अंदर। फिर हम पी insert करेंगे, क्या पी है इसके अंदर? अभी नई नहीं डाली तो पी कहाँ से होगा इसके अंदर, ठीक है। तो हम डालते हैं पहले यहाँ पर पी, कहीं ना कहीं होगी जगह पी की भी, और पी रेफर कर रहा होगा एक नई ट्राई नोड को, ठीक है। तो यहाँ पर भी फॉल्स और पी इसको रेफर कर रहा होगा। उसके बाद अगला वाला पी हम देखेंगे इसके अंदर पी है, नहीं पी नहीं है, तो एक नई ट्राई नोड बना लेते हैं, इसके अंदर ये होगा ट्रू और ये जो पी होगा इसको पॉइंट कर रहा होगा। भैया यहाँ पर ट्रू क्यों रखा है? ट्रू मैंने इसलिए रखा है क्योंकि यहाँ पर ऐप मेरा पूरा का पूरा वर्ड फिनिश होगा। जैसे ही मेरा पूरा का पूरा वर्ड फिनिश हो जाता है तो उसके बाद वाली नोड को मैं ट्रू मार्क कर देता हूँ। इसका हम यूज बाद में देखेंगे, लेकिन आपको दिख रहा होगा ये इसलिए यूज कर रहे हैं क्योंकि ये जो ए पी पी है ये कहीं और भी यूज हो सकता है, ठीक है, अप्लाई के अंदर भी यूज होगा, एप्पल के अंदर भी यूज होगा, तो कंफ्यूज ना हो जाए कि ये वर्ड है कि नहीं है। इसीलिए यहाँ पर पी का जो नेक्स्ट रेफरेंस है यहाँ पर ट्रू मार्क करके ये बता रहा है कि हाँ इसके अंदर ऐप वर्ड भी इंक्लूडेड है। इसका यूज हम अच्छे समझेंगे बाद में। फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे बस सिंप्लिसिटी के लिए बोल दे रहा हूँ कि ये ए इसको रेफर कर रहा है। बाकी आपको समझ में आ रहा हो कि यहाँ पर हर एक नोड के पास एक एरे भी है, चिल्ड्रन एरे है। तो इस तरीके से हमारा ऐप insert हो गया। बाय insert करते हैं, क्या ये रूट है राइट, क्या रूट के अंदर बी है? नहीं, बी नहीं है, तो बी बनाओ और बी बनाने से पहले यहाँ पर एक रेफरेंस बना लो, ठीक है। तो एक नई ट्राई नोड बनाई मैंने और बी इसको पॉइंट कर रहा है। उसके बाद हमने देखा इसके अंदर वाई है क्या? नहीं, वाई नहीं है इसके अंदर, तो बनाते हैं वाई।
और वाई इसको पॉइंट कर रहा है। फिर उसके हमने देखा ई है क्या, ई नहीं है, ठीक है, तो ई डाल देते हैं इसके अंदर, और ई जो है वो इसको पॉइंट करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा बाय इसमें insert हो चुका है। अब हम इसमें एप्पल insert करते हैं। अब एप्पल insert करने के लिए मैं चेक करूँ क्या ए है इसके अंदर। ए कैसे चेक कर रहा हूँ मैं कि मेरा जो चिल्ड्रन वाला एरे है उसके अंदर ए वाली जो पोजीशन है क्या वो नल को पॉइंट कर रही है? नहीं, वो नल को पॉइंट नहीं कर रही है, वो किसी नोड को पॉइंट कर रही है। इसका मतलब इसके अंदर ए रखा हुआ है। अगर ए रखा हुआ है तो ए को दोबारा से डालने की जरूरत नहीं है, ए जिसको पॉइंट कर रहा है ना उस वाले नोड पर चले आओ, ठीक है, यहाँ पर आ गए हम। उसके बाद हमने देखा क्या पी है इसके अंदर, हाँ पी भी है इसके अंदर, तो पी जिसको पॉइंट कर रहा है वहाँ चले आओ, ठीक है, हम अगले वाले लेटर पर चले गए पी पे। क्या इसके अंदर पी है? हाँ पी है इसके अंदर, ठीक है, तो पी जिसको पॉइंट कर रहा है वहाँ चले आओ, यहाँ पर आ गए हम। क्या इसके अंदर एल है? नहीं, इसके अंदर एल नहीं है, तो एल को पॉइंट करा दो एक ट्राई नोड को, और एल अब इसको पॉइंट कर रहा है, ठीक है। उसके बाद इसके अंदर ई है क्या? नहीं, ई नहीं है इसके अंदर, तो ई डाल के इसके अंदर इसको पॉइंट करा दो एक नई ट्राई नोड को, और यहाँ पे मार्क कर दो ट्रू, क्योंकि यहाँ पर एप्पल पूरा का पूरा खत्म हो गया, ठीक है। अब हम अगले वाले वर्ड को insert करते हैं विच इज बाय. बाय के लिए हम देखा यहाँ पर रूट पे स्टार्ट करेंगे, बी है, हाँ बी है, इधर आ गए। फिर आप अगले पे आ गए वाई, क्या वाई है? हाँ वाई है, ठीक है, तो अगले पे आ गए। और बाय क्योंकि पूरा का पूरा खत्म हो गया तो इसको हम ट्रू मार्क कर देंगे, इसके एंड ऑफ वर्ड वाले चीज़ को हम ट्रू मार्क कर देंगे। तो मैंने वाई को ट्रू मार्क नहीं किया, यहाँ पर ये बात याद रखना है, मैंने वाई वाले को ट्रू मार्क नहीं किया, वाई का जो नेक्स्ट है उसको मैंने ट्रू मार्क किया, ठीक है। इससे पता चला कि हाँ बी वाई इसके अंदर प्रेजेंट है। ओके, अप्लाई डालते हैं इसके अंदर, ए है, हाँ ए है, आते हैं इधर, पी है, हाँ पी भी है, ठीक है, नेक्स्ट पे गए। क्या इसके अंदर पी है? हाँ इसके अंदर भी पी है, ठीक है, नेक्स्ट पे गए। क्या इसके अंदर एल है? हाँ एल है, एल से नेक्स्ट पे गए। क्या इसके अंदर वाई है? नहीं, इसके अंदर वाई नहीं है, तो ऐसा करते हैं एक नई trie नोड बनाते हैं और वाई को इसको पॉइंट करा देते हैं और साथ में इसको मार्क कर देते हैं ट्रू, क्योंकि यहाँ पर अप्लाई हमारा खत्म हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से इसके अंदर अप्लाई भी, तो सारे के सारे आप देख रहे हो वर्ड इसके अंदर insert हो चुके हैं। और अगर आप यहाँ पर काउंट करोगे ना कितने लेटर्स यहाँ पर हैं और क्या वो लेटर्स इसके अंदर बराबर भी हैं, तो आपको दिख रहा है नहीं, ऐसा नहीं होगा, यहाँ पर हम कम लेटर्स यूज कर रहे हैं। और ऐसा है भी क्योंकि काफ़ी सारे वर्ड्स जो हैं वो सेम लेटर्स को शेयर कर रहे हैं, जिनके भी सेम प्रीफिक्स है वो सेम एंसेस्टर्स को शेयर कर रहे हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो अप्लाई और एप्पल जो है वो पूरा का पूरा ये शेयर कर रहे हैं, ए पी पी एल। उसके बाद यहाँ पर ई और वाई के लिए दो दो बन गए हैं। तो इस तरीके से काम करता है ट्राई, जिसकी वजह से यहाँ पर ऑप्टिमाइजेशन हो जाती है। अब जरा देखिए इसके अंदर आप सर्च ऑपरेशन कैसे करते हैं। तो ये कुछ वर्ड है, इनको सर्च करते हैं। सबसे पहले ऐप को सर्च करते हैं, क्या ऐप इसके अंदर प्रेजेंट है कि नहीं। तो हम रूट पे गए, रूट पे हमने देखा क्या ए प्रेजेंट है, हाँ ए प्रेजेंट है, तो ए के नेक्स्ट पे चले जाओ, मतलब ए जिसको रेफर कर रहा है यहाँ पर आ गए। फिर यहाँ पर आ गए, हमने देखा क्या पी इसके अंदर है, हमने देखा हाँ पी भी है इसके अंदर, ठीक है, तो यहाँ पर आ जाओ। फिर हम यहाँ पर आ गए, हमने देखा क्या दोबारा से पी है इसके अंदर, हाँ पी है इसके अंदर, तो पी के नेक्स्ट पे आ गए। और यहाँ पर हमारा वर्ड खत्म हो गया, तो हम चेक करेंगे क्या इसके अंदर एंड ऑफ वर्ड ट्रू है, हमने देखा हाँ एंड ऑफ वर्ड ट्रू है, तो इसका मतलब इसके अंदर ऐप प्रेजेंट है। अगर हम सर्च करो तो सपोज करो ए पी, माना ये कोई वर्ड नहीं है, लेकिन सपोज करो आप ए पी सर्च कर रहे होते, क्या ए पी प्रेजेंट है इसके अंदर? आप बोलोगे हाँ भैया ए पी प्रेजेंट तो है, लेकिन ए पी प्रेजेंट नहीं है, ए पी हमने नहीं डाला। देख रहे हो कैसा नहीं है ए पी प्रेजेंट? आप गए यहाँ पर ए है, हाँ ए है, क्या पी है, हाँ है, तो पी के नेक्स्ट पे गए। फिर आपको चेक करना पड़ेगा पी के नेक्स्ट में क्या यहाँ पर एंड ऑफ वर्ड ट्रू है। हमने देखा एंड ऑफ वर्ड फॉल्स है, इसका मतलब ए पी प्रेजेंट नहीं है, ठीक है, तो ए पी नहीं है प्रेजेंट, वहीं पर ए डबल पी प्रेजेंट है। क्यों प्रेजेंट है? क्योंकि ए डबल पी के बाद जो पी के बाद जो नोड है उसके अंदर एंड ऑफ वर्ड ट्रू है, तो इसलिए इसकी सिग्निफिकेंस है। आपको समझ में आ रहा होगा ये बुलियन क्यों रखा गया है। अगला सर्च करते हैं, आर्ट को सर्च करते हैं, क्या आर्ट प्रेजेंट है कि नहीं है, ठीक है, तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, क्या ए प्रेजेंट है, हाँ ए है, तो इस नोड पर क्या यहाँ पर आर प्रेजेंट है, हमने देखा आर प्रेजेंट नहीं है, या फिर ये कह सकते हैं कि आर वाला जो एरे के अंदर जो आर वाला पॉइंटर है वो किसी को पॉइंट नहीं कर रहा, वो नल को पॉइंट कर रहा है, इसका मतलब आर नहीं होगा इसके अंदर, तो ए आर टी आर ही नहीं है तो आर्ट भी नहीं होगा इसके अंदर, तो हम यहीं से बोल देंगे कि नहीं आर्ट इसके अंदर प्रेजेंट नहीं है। बाय को सर्च करते हैं, तो उसके लिए हम पहले यहाँ जाएंगे, क्या बी प्रेजेंट है, हाँ है, क्या वाई प्रेजेंट है, हाँ है, और यहाँ पर वाई का नेक्स्ट क्या है, वाई का नेक्स्ट यहाँ पर खत्म हो गया, तो इसके अंदर क्या एंड ऑफ वर्ड ट्रू है, हाँ ट्रू है, इसका मतलब बी वाई इसके अंदर प्रेजेंट है, ठीक है। ए पी को हम पहले ही चेक कर चुके हैं। तो इस तरीके से इसके अंदर सर्च ऑपरेशन काम करते हैं using this end of word. अब एक चीज़ आपके दिमाग में आ रही होगी ठीक है भैया ये सब आपने किया, लेकिन यहाँ पर आप एक हैश सेट में क्यों नहीं डाल सकते? आपको डिक्शनरी की एलिमेंट डालने हैं, ठीक है, आपको ये स्ट्रिंग्स डालनी थी, इनको आप एक सेट में भी डाल सकते थे। सेट के अंदर दो दिक्कतें होती है। सबसे पहले तो आपको दिख रहा है यहाँ पर आप इस तरीके से ऑप्टिमाइजेशन नहीं कर सकते एलिमेंट्स की, ठीक है। आप यहाँ पर जो सेम वर्ड्स जिनके अंदर सेम प्रीफिक्सेस हैं उनको लेके आप ऑप्टिमाइजेशन नहीं कर सकते। हर वर्ड इसेंशियली एक अलग अलग माना जाएगा मेमोरी के अंदर। दूसरी चीज़, आपको उसके अंदर मल्टीपल ऑपरेशन अलाउड नहीं होंगे। सपोज करो डिक्शनरी की जैसे आपको एलिमेंट निकालने हैं, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में आपको एलिमेंट निकालने हैं, तो वो चीज़ इसके अंदर बहुत ईजिली पॉसिबल है। उसके अंदर हैश सेट के अंदर ये करना इंपॉसिबल है, क्योंकि हैश सेट के अंदर आपके एलिमेंट जो होता है रैंडम ऑर्डर में पड़े होते हैं। तीसरी चीज़, अगर आपको ऐसे ऑपरेशन करने हैं जिसके अंदर आपको बताना है कि आ, कौन कौन से वर्ड हैं जो सेम प्रीफिक्स, जैसे सपोज करो ए पी से स्टार्ट होते हैं, कौन कौन से वर्ड ए पी से स्टार्ट होते हैं, तो हैश मैप या हैश सेट के अंदर करना ये मुश्किल है। यहाँ पर आप इजीली कर सकते हो, आप जाओगे ए के पास फिर पी के पास, उसके बाद जितने भी यहाँ पर बन रहे हैं वर्ड उन सभी को ले लोगे, ठीक है। ए पी के बाद जितने भी वर्ड हैं, पहला तो पी ही हो गया, ठीक है, तो इसका मतलब ऐप प्रेजेंट है, उसके बाद A P P L E apple, और उसके बाद फिर A P P L Y apply. तो इस तरीके से हमें वो सारे सारे वर्ड मिल सकते हैं जो कि सेम गिवन प्रीफिक्स को फॉलो कर रहे हैं। तो ये सर्च वगैरह में काम में आता है, जैसे आप गूगल सर्च करते हो तो वहाँ पर कुछ चीज़ें लिखते हो, बाकी सारा ऑटो कंप्लीट हो जाता है, तो ऑटो कंप्लीट फंक्शनलिटी को देने के काम में भी आता है ये। तो आप जरा देखते हैं इसका कोड कैसे काम करता है, कैसे आप insert और सर्च कर सकते हो। इस मेथड को यूज़ करने वाले हैं अगेन हम हम यहाँ पर हैश मैप वाले तरीके से insert नहीं करेंगे, क्योंकि मैं मानता हूँ क्योंकि कोड वगैरह में भी आप देखोगे वो इतना ज़्यादा एफिशिएंट नहीं होता है। हैश मैप जब आप बनाते हो तो उसके अंदर कंटेंट्स की वाले मेथड कॉल करने पड़ते हैं, हैश मैप के ऑब्जेक्ट वगैरह बनाने पड़ते हैं, तो वो ओवरहेड की वजह से स्लोअर होते हैं ऑपरेशन। वहीं एरे के अंदर ऐसा कुछ करने की जरूरत नहीं होती, लेकिन एरे के अंदर आपको स्पेस एलोकेट पहले ही करना पड़ता है। मैंने 26 साइज एलोकेट किया हुआ है पहले से ही, तो ये इसमें दिक्कत है कि यहाँ पर स्पेस ज़्यादा लग रहा होता है, लेकिन अगेन एफिशिएंट होता है। तो यहाँ पर हम कोड करने वाले हैं। यहाँ पर हमारे पास दो फंक्शन है, insert एंड सर्च। हमें ट्राई नोड के अंदर insert करना है, ये स्ट्रिंग मिलेगी हमें, इसको हम insert करते रहना है। ट्राई नोड कैसे बनी हुई है, तो ट्राई नोड आप देख सकते हो इस तरीके से एक क्लास है, जिसके अंदर सेम यही वाला फॉर्मेट है, ट्राई नोड करके एक एरे बन रखा है चिल्ड्रन का, जिसके अंदर अल्फ़ाबेट साइज दे रखा है विच इज़ 26। उसके बाद एक boolean is end of word है। इन्होंने कंस्ट्रक्टर के अंदर इसको इनिशियलाइज कर रखा है नल के साथ, लेकिन शुरुआत में आपको दिख ही रहा है कि वो नल के साथ तो ऑटोमेटिकली इनिशियलाइज हो ही रखे होंगे। ओके, तो जरा insert करते हैं। तो insert करने वाला कोड देख लेते हैं पहले। इसके अंदर हमने पहले अपनी करंट नोड को रेफरेंस किया, करंट नोड हमारी रूट है, और अब एक एक करके सारे के सारे करेक्टर में जाने वाले हैं। जो की स्ट्रिंग है इसके अंदर सारे सारे करेक्टर पे जाने वाले हैं। पहले करेक्टर से स्टार्ट करते हैं। इस करेक्टर को मैंने करंट में डाल लिया है और मैं चेक करूंगा कि क्या करंट नोड, ये जो मेरी नोड है, इसके चिल्ड्रन के अंदर ये करंट वाला करेक्टर नल को पॉइंट कर रहा है क्या। अगर नल को पॉइंट कर रहा है इसका मतलब मुझे एक नई नोड बनानी पड़ेगी और इसको पॉइंट कराना पड़ेगा उसे, ठीक है। तो अगर नल को पॉइंट कर रहा है तो मैंने एक नई नोड बनाई, न्यू नोड, और आ, मैं क्या करूँगा कि मेरे करंट चिल्ड्रन के अंदर current minus A equals to new node. तो भैया ये करंट माइनस ए क्यों लिखा है? तो बेसिकली ये इंडेक्स पोजीशन निकालने काम में आ रहा है। आपको समझ में आ रहा होगा कि जो ए होता है, ए जो होता है उसकी एस्काई वैल्यू क्या होती है, ए की एस्काई वैल्यू होती है 97, राइट। और मेरा जो एरे है वो 0 से लेकर 25 तक उसके अंदर इंडेक्सेस होते हैं, राइट, 0 1 2 इस तरीके से 25 तक इंडेक्सेस होते हैं। तो अगर मुझे ए को रेफरेंस करना है तो ए को मैं रेफरेंस कैसे करूंगा, 97 माइनस ए। तो अगर मैं ये करूंगा तो यहाँ से मुझे मिलेगा 0, तो 0 को रेफरेंस करेगा। अगर बी को रेफरेंस करना है तो बी होगा 98 पर, राइट, 98 माइनस ए वो पॉइंट करेगा 98 माइनस 97 विच इज़ 1, ठीक है। सिमिलरली सी जो होगा, सी होगा हमारा 99, 99 माइनस ए वो 2 को पॉइंट कर रहा होगा। तो आपको समझ में आ रहा है ये, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया एंड सो ऑन, इस तरीके से काम करने वाला है। इसलिए मैंने यहाँ पे करंट माइनस ए किया हुआ है, जिससे मुझे इंडेक्स पोजीशन मिल जाएगी। तो अगर ये नल को पॉइंट कर रहा तो हमने एक नई नोड डाल दी, अगर नल को पॉइंट नहीं कर रहा होता तो हम सीधा आगे बढ़ जाते, राइट, हम इसके चिल्ड्रन वाली नोड पर आगे बढ़ जाते और हम फिर वहाँ पे सर्च करने जाते क्या इसके अंदर है कि नहीं है, एंड सिलसिला फिर आगे बढ़ जाता, राइट। तो हम अगली वाली नोड पे चले गए, चिल्ड्रन वाली नोड पे चले गए, जहाँ पे ये चिल्ड्रन को रेफरेंस कर रहा है। उसके बाद जब हमारा फॉर लूप खत्म हो जाएगा तो current node is end of word को हम ट्रू मार्क कर देंगे, क्योंकि अब हमारी पूरी की पूरी स्ट्रिंग जो है वो खत्म हो चुकी है, पूरा पूरा स्ट्रिंग इसके अंदर insert हो चुका है और करंट नोड जो है वो अब नेक्स्ट रेफरेंस को पॉइंट कर रही है, तो इसका जो एंड ऑफ वर्ड है हमने ट्रू मार्क कर दिया। इसको जरा समझते हैं यहाँ पर एक एग्जाम्पल की हेल्प से। सपोज करो मैं एक नई स्ट्रिंग इसमें डालना चाहता हूँ विच इज़ बॉल, ठीक है, मैं बॉल को insert करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर आऊँगा, मैं देखूंगा रूट पर गया मैं, और ये मैंने करंट नोड बना दी, तो ये मेरी करंट नोड हो गई। करंट नोड के अंदर क्या बी नल को पॉइंट कर रहा है, हमने देखा बी नल को पॉइंट नहीं कर रहा, तो वहां चले आते हैं जहां पर ये बी पॉइंट कर रहा है, बी इधर पॉइंट कर रहा है इस वाली नोड पर, तो अब करंट नोड ये हो जाएगी। इसके अंदर देखता हूँ क्या इसके अंदर ए प्रेजेंट है, अगला कैरेक्टर ए नहीं, ए प्रेजेंट नहीं है, तो हम पहले एक नई नोड बना लेंगे यहाँ पर, ठीक है, और इसके अंदर ये फॉल्स होगा, और उसके बाद ए जो होगा वो इस नोड को पॉइंट कर रहा होगा, और फिर करंट नोड जो है वो आगे पॉइंट करने लग जाएगा, करंट नोड अब इसको पॉइंट करने लग जाएगा। अब यहाँ पर आगे तो हम देखेंगे क्या इसके अंदर एल प्रेजेंट है, हमने देखा एल प्रेजेंट नहीं है, तो एल को डाल देते हैं इसके अंदर और पहले नई नोड बना लेते हैं।
और एल जो होगा वो अब इसको पॉइंट करेगा और करंट नोड भी आगे चला जाएगा, ठीक है। करंट नोड अब इसको पॉइंट करेगा। उसके बाद फिर हम अगला एल डालेंगे। अगला एल क्या इसमें प्रेजेंट है? अगला एल इसमें प्रेजेंट नहीं है, तो एल इसमें डाल देते हैं और पहले एक नई नोड बना लेते हैं और एल अब इसको पॉइंट करेगा और फिर करंट नोड जो है वो आगे इसको पॉइंट करने लग जाएगा, ठीक है। इसके बाद हमारा फॉर लूप यहाँ पर एग्जॉस्ट हो जाएगा और हम यहाँ पर अब करंट नोड के इस एंड ऑफ वर्ड को ट्रू मार्क कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर बॉल को insert कर लिया। तो इस तरीके से यहाँ पर insert ऑपरेशन काम कर रहे हैं। अब जरा देखते हैं ये सर्च ऑपरेशन कैसे काम करता है। तो सर्च के अंदर हमें क्या करना है, हमें ट्राई नोड के अंदर अगेन रूट नोड दे रखी है और हमें ये की सर्च करनी है क्या प्रेजेंट है कि नहीं है। अगर प्रेजेंट है तो हमें रिटर्न करना है ट्रू, अदरवाइज फॉल्स। तो इसके अंदर भी सेम वही काम होने वाला है। सबसे पहले हमने करंट नोड बनाई, सेम कोड होगा, देख रहे हो आप, ये वाला कोड ही रिपीट करूंगा मैं। सबसे पहले हमने करंट नोड बनाई, उसके बाद हम कैरेक्टर बाय कैरेक्टर आगे बढ़ेंगे। हम पहले करंट कैरेक्टर को स्टोर कर लेंगे, हम चेक कर लेंगे क्या इस नोड के अंदर करंट कैरेक्टर नल को पॉइंट कर रहा है। अगर नल को पॉइंट कर रहा है तो इसका मतलब वहीं के वहीं रिटर्न कर दो फॉल्स, कि ये इसमें नहीं प्रेजेंट ही है, ठीक है। Current node equals to current node dot children, तो अदरवाइज उसके चिल्ड्रन जहाँ पर वो चिल्ड्रन को रेफरेंस कर रहा है वहाँ पर चले जाओ। ऐसा करने के बाद जब आपका पूरा का पूरा फॉर लूप यहाँ पर एग्जॉस्ट हो जाता है, मतलब सारे के सारे की के कैरेक्टर्स में आपने ट्रैवल कर लिया, फिर आप चेक करोगे कि जो मेरी करंट नोड है उसका एंड ऑफ वर्ड वाला जो बूलियन वेरिएबल है वो ट्रू है कि फॉल्स है। अगर ट्रू है इसका मतलब ये वाला वर्ड इसमें प्रेजेंट था, अदरवाइज इसमें प्रेजेंट नहीं था, तो वो हम रिटर्न करते हैं फाइनली, ठीक है। तो इस तरीके से इसमें सर्च ऑपरेशन भी काम करता है। सर्च ऑपरेशन को भी जरा एक बार ड्राई रन कर लेते हैं इस कोड के हिसाब से। तो सपोज करो आपको सर्च करना है इसके अंदर एप्पल, ठीक है, एप्पल सर्च करना है। तो एप्पल के लिए आप पहले यहाँ गए, आपने देखा क्या इसके अंदर ए है, हाँ ए है क्योंकि ए इसको रेफरेंस कर रहा है, तो यहाँ पर आ गए आप। फिर आप पी कैरेक्टर के साथ चेक करोगे, आप पी है इसके अंदर, हाँ पी है, तो आप यहाँ पर आ गए। फिर आपने दोबारा देखा क्या इसके अंदर पी है, हाँ इसके अंदर पी है, फिर आप यहाँ चले गए। और फिर आपने चेक किया क्या इसके अंदर एल है, हाँ इसके अंदर एल है, ठीक है, तो आप यहाँ चले गए। फिर आपने देखा क्या इसके अंदर ई है, हाँ इसके अंदर ई है, ठीक है, फिर आप यहाँ चले गए। और फिर यहाँ पे आपका सारा सारा फॉर लूप एग्जॉस्ट हो चुका है, ठीक है, और करंट नोड लेकिन यहाँ पर आ गई होगी, ठीक है। और हम देखें क्या ये जो करंट नोड है इसका एंड ऑफ वर्ड ट्रू है कि फॉल्स है। अगर ये फॉल्स होता तो मतलब एप्पल इसमें प्रेजेंट नहीं होता, लेकिन क्योंकि ये ट्रू है इसका मतलब यहाँ पर एप्पल प्रेजेंट है। और इस तरीके से आपका सर्च ऑपरेशन भी काम करता है ट्राई के अंदर। तो आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा इस ट्राई कैसे काम करता है। एक इंपॉर्टेंट Data Structure है, बहुत ज़्यादा हैवीली यूज Data Structure नहीं है, लेकिन काफ़ी कमाल का है। तो हमारी Data Structure DSA one course के अंदर ये लास्ट Data Structure था। इसके बाद हम ट्राई के ऊपर क्वेश्चन देख रहे होंगे। मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो अगर पसंद आई जरूर लाइक कर देना, कर देना चैनल को सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा नेक्स्ट में। Bye bye.